दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे conjectivitis infection के वारे में, pink eye infection के वारे में, या कहें तो eye flu infection के वारे में, जानेंगे भई ये किस तरह का infection है, किसको ये होता है, किस तरह से फैल रहा है, इसमें क्या सावधानी रखे, इसमें क्या treatment दिया जाता है, क्या treatment नहीं लेना है, कौन-क objective, वाइट्ई जो प्रोलम होती है, इसको हम pink eye यानि गुलाबी आँखे भी कहते हैं, क्यूंकि दोस्तों इसके अंदर actually होते है कि आँखों के अंदर infection या allergy हो जाती है, इसके अंदर infection भी हो सकता है, ये allergy कारण भी हो सकता है, ये viral infection कारण भी हो सकता है, तो ये check करना पड़ता है अगर आपको यह प्रोल्म हो चुकी है तो जल्दी से जल्दी डॉक्टर के पास जरूर जाएगा जिसे कि बाकिये लोगों कोई ना फेले अब इसको समझेंगे अगर डॉक्टर के पास नहीं जा सकते हैं तो इस वीडियो में थोड़ा ट्रीटमेंट के बारे में जानेंग तो देखिए इस infection में actually होता गया कि आखे जो बारी जिल्ली होती है और प्लक का अंद्रोनी इंसा होता है उसमें शूजन या infection हो जाता है जिसके कारण फिर आखों से पानी होता है कुछ यलो रंग का डिस्चार्ज होता है जब वेक्टी सुबह उड़ता है तो आंके चिपकी भी मिलती है कई बार तो पानी डाल के आंके खोलनी पड़ती है आंके लाल रहती है दोनों साइड से ठीक है वेक्टी को धुंडला भी दिखाई दे सकता है वो डारेट सनलाइट म में एक खिचाव से मेहसुस होगा तो कई परोलम हो सकती है आंकों भी दर्ध से लेके आंकों में शूजन तक चूबन तक महसुस हो सकता है इस बिमारी में जाता देखा गया है कि आंखे लाल बोज़ाता रहती है यलो रंग का कुछ डिचार्ज निकलता है आंके चिपकी र तो दोस्तो इसका जो फैलने का कार्ण होता है यह मोटा मोटा देखा गया है कि जब वेक्टी के जो इन्फेक्टर वेक्टी है जो आँखों से पानी आ रहा है तो उस पानी के कार्ण भी यह दूसरी लोगों में फैलती है पहली चीज तो दूसरों यह दूसरी देखा गया कि इन्फेक्टर्ड विक्तिक के साथ हाथ मिलाने से भी हो सकता है ठीक है तीसरा दोस्तों गले मिलने से भी हो सकता है तो ये एक दो कार्ण है जो फैलने का रिजन है दूसरा दोस्तों बारिश के मौसमी ये बिमारी आती है ये कोई नई बिमारी नहीं है जिसको हम जानते है आई स्पेसलिस्ट के पास भी टाइम नहीं है बहुत जादा पेशेंट को उनको देखना पड़ रहा है लंच भी वह टाइमली नहीं कर पा रहे हैं तो आप समझ सकते हैं यह काफी अकरामक रूप ले चुका है हर राज्य में हर डिस्टिक में हर गाव में फेल चुका है तो इसको जानना समझना ट्रेटमेंट लेना बहुत जरूरी है तो इस बिमारी में एक्चुली होता गया है कि आंक का एक इसा जिसको हम कंजेक्टिवा कहते हैं उस इसे के अंदर एलर्जिया इंफेक्शन हो जाता है जिसके काण सूजन और दर्द रहता है आंकों के अंदर य जादातर वेसे बच्चों को होती है यह प्रोब्लोम बच्चों को बहुत जल्दी होती है छोटे बच्ची होती है तो वहां पर आपको कोई लापरवाई ने करनी है वहां पर डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा अगर को बड़ा विक्ति है तो डॉक्टर को नहीं दिखा इन में दोस्तों सबसे बेश्ट मान जाती है moxifloxacin इसके अंदर अच्छा रिजल्ट मिलता है इचिंग भी कम होती है रेड़नेश जल्दी जल्दी ठीक होती है infection फैलतानी है तो आप moxifloxacin में कोई भी जर चिवर शर्वातविए्म यहां दोस्तों मेंगति सब्सक्राइबभ दूहूर बर सकते हैं इसके साथ में चारा बार, यह तो डाल लीजेगा अग्र आँखों में डर्ध हैं, साथ नगल्ज़िएंग्याद क्या अगर पेंचन जलन है तो इसके साथ आप कोई भी एंटी हिस्टामिन टेबट ले सकते हैं जैसे कि लियो शेटरजीन हो गई वो भी ले सकते हैं खुद लिए चलेगी आपको आप ज्यादा प्रिशान नहीं हो गये तो दोस्तों अगर आपके आज पास यह प्रोलम चल रही है तो सावदान दियेगा अगर आपको हो जाए तो ज्यादा बाहर मत घुमियेगा घर में रहेगा जिसे की बाकी लोगों को भी यह प्रोलम ना फेले तो यहां तक वीडियो देंगे लिए बहुत बहुत धनेवाद मिलते हैं वीडियो में धनेवाद